Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी ने stray vacancy round के लिए वैकेंट seat की लिस्ट जारी कर दी है। यानी stray vacancy round कितनी सीटों के लिए रहेगा, कौन-कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी सीटें वैकेंट हैं, ये लिस्ट जारी कर दी है। आप इसकी वेबसाइट पर देख सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको category wise कट ऑफ बताऊंगा और इसमें एम्स की कितनी सीटें वैकेंट रही हैं ये भी बताऊंगा, course वाइज ये seat कितनी वैकेंट रही है इसके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। लास्ट में ये भी चर्चा करेंगे कि stray vacancy round की कट ऑफ कितनी ज़्यादा डाउन जा सकती है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर category wise जो वैकेंट seat है उसके बारे में बता देता हूँ। तो जो ऑल इंडिया के लिए, यानी कि पहले तो टोटल जो seat वैकेंट रही है वो 982 सीट्स वैकेंट रही हैं, जिसमें mbbs, bds और बीएससी नर्सिंग की सीटें शामिल हैं। अगर हम mbbs की एक बार हम बात करें तो mbbs की ऑल इंडिया के लिए 506 seat, all india quota के लिए 506 seat वैकेंट है अभी। टोटल हम ऑल इंडिया और ओपन की बात करें इसमें, सॉरी ऑल इंडिया और डीयू यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात करें तो 515 सीट्स हैं ये। इसमें एम्स भी शामिल हैं। Category wise कट ऑफ की बात करें तो ओपन में 203, ओपन पीडब्ल्यूडी में 22 सीट्स, ईडब्ल्यूएस की 26, ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी की 3 सीट्स, ओबीसी की 122 सीट्स, ओबीसी पीडब्ल्यूडी की 14 सीट्स, एससी की 80 सीट्स, एससी पीडब्ल्यूडी की 4 seat, एसटी की 31 सीट्स और एसटी पीडब्ल्यूडी की 1 seat mbbs course के लिए अभी भी वैकेंट है। अब मैं आपको यहां पर bds के लिए बता देता हूं। तो bds के लिए इसमें ओपन कैटेगरी की 131 seats, open PWD 10 seats, EWS 18 seats, EWS PWD 1 seats, OBC 64 seats, OBC PWD 7 seats, SC 50 seats, SC PWD 2 seats, ST 27 seats, SC PWD 1 seat. Total 311 seats BDS all India quota, जो एम्स, सॉरी एम्स में bds है नहीं, all india quota, बाकी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं उनमें ये सारी सीटें bds के लिए 311 सीट्स अभी भी वैकेंट हैं।
अब बात करें हम बीएससी नर्सिंग की, तो बीएससी नर्सिंग में टोटल 150 सीट्स वैकेंट हैं। यूआर 54, यूआर पीडब्ल्यूडी 9, ईडब्ल्यूएस 8, ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी 1, ओबीसी 33, ओबीसी पीडब्ल्यूडी 5, एससी 25, एससी पीडब्ल्यूडी 2, एसटी 18 और एसटी पीडब्ल्यूडी 1 seat. इस प्रकार से टोटल 150 सीट्स वैकेंट हैं बीएससी नर्सिंग के लिए। अब हम एम्स की बात करें तो एम्स में सभी एम्स में 45 सीट्स वैकेंट हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा 15 सीट्स एम्स मदुराई में अभी भी वैकेंट हैं, क्योंकि ये न्यू एम्स था। तो इस प्रकार से जो पुराने एम्स हैं उसमें 30 सीट्स अवेलेबल हैं सभी कैटेगरी में। आप इसकी कौन सी कैटेगरी में कौन से एम में एम्स में कितनी seat हैं वो आप एक बार वेबसाइट चेक कर लें, लिस्ट चेक कर लें इसकी। एमयू में एक seat वैकेंट है, कराईकल जिपमर में 18 seat वैकेंट है अभी भी। तो इस प्रकार से 982 सीट्स वैकेंट हैं ऑल इंडिया के लिए, जिसमें mbbs course भी शामिल है, bds भी शामिल है, बीएससी नर्सिंग भी शामिल है। मैंने आपको यहाँ पर course wise, category wise vacant seat बता दी है कि कितनी कितनी सीटें अभी भी वैकेंट हैं all india quota के लिए और सभी कोटा के लिए। अब हम इसमें कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ इसकी ज़्यादा डाउन नहीं जाएगी, दो या तीन मार्क्स डाउन जाएगी इसमें cut off. Open category, EWS category, OBC category, तीनों कैटेगरियों में दो या तीन मार्क्स डाउन जाएगी। इसका भी मैं रीजन बता देता हूं कि दो या तीन मार्क्स ही डाउन क्यों जाएगी। स्ट्रे में तो काफी डाउन जानी चाहिए थी, क्योंकि जो mop up में स्टूडेंट पार्टिसिपेट करते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो काफी डाउन जानी चाहिए। तो इसका रीजन है, इसका रीजन ये है कि अभी जो तीन चार स्टेट हैं, जैसे यूपी हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, बिहार हो गया, इनकी जो स्टेट की कट ऑफ है वो 598, 599 के तकरीबन गई है, इनकी कट ऑफ रही है। तो इस मार्क्स पर, जैसे कि हम 598 पर देख लें या 596 पर देख लें, 595 पर देख लें, तो एक एक मार्क्स पर ही 600-700 बच्चे हैं इसमें, और इनको कहीं भी seat मिली नहीं है। इसलिए काफी सारे स्टूडेंट अभी भी बचे हुए हैं। 601 के ऊपर भी काफी स्टूडेंट अभी भी वेट कर रहे हैं stray vacancy round का। इसलिए कट ऑफ दो या तीन मार्क्स से डाउन नहीं जाएगी mop up राउंड के को देखते हुए। जो mop up राउंड की कट ऑफ थी उसे दो या तीन मार्क्स ही डाउन जाएगी इन तीन कैटेगरी की। अब हम बात करें कि जो Stray vacancy round में सीटें वैकेंट रहेंगी, वैकेंट तो जरूर रहेंगी क्योंकि mop up राउंड के बाद कोई चॉइस ही नहीं ली गई है और mop up राउंड के बाद जिन कैंडिडेट ने स्टेट में admission ले लिया, ऑल इंडिया में भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, वहां भी सीटें फिल की थी, वहां उनको नहीं मिली, उनको स्टेट में seat मिल गई, तो वो सीटें वैकेंट जरूर रहेंगी। तो वैकेंट रहेंगी तो स्ट्रे टू भी कंडक्ट हो सकता है, यानी कि जो सीटें वैकेंट रहेंगी उनके लिए स्ट्रे टू भी कंडक्ट हो सकता है एमसीसी का। ये भी एक पॉसिबिलिटी बन रही है क्योंकि सीटें जरूर वैकेंट रहेंगी stray vacancy round के बाद। तो ये एक वैकेंट seat कितनी आई, कट ऑफ कितनी रह सकती है, आगे स्ट्रे टू की कितनी पॉसिबिलिटी है, ये मैंने आपको बता दिया है। ये सारी संभावना ही है। अभी तक जो मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट की थी वो बिल्कुल एक्यूरेट गई है। रिजल्ट के बाद जो मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट की थी हर एक राउंड में उसमें एक या दो मार्क्स का डिफरेंस जरूर रहा होगा, लेकिन किसी किसी कैटेगरी की तो सेम कट ऑफ रही है। तो ये एक एनालिसिस था वैकेंट seat के बारे में, कट ऑफ के बारे में। बाकी जैसे ही इंफॉर्मेशन मिलेगी, बाकी जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अभी बाकी सारे स्टेट्स के mop up चल रहे हैं, उसके बाद स्ट्रे वैकेंसी राउंड्स होंगे, तो आप अपने स्टेट्स का भी ध्यान रखते हुए ऑल इंडिया में पार्टिसिपेट करके अपनी seat ले सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।